असम के राज़ेपाल गुलाब चंद कठारिया चित्तोर गड़ जिले के निम्बा हेडा शेत्र के दौरे पर रहें राज़ेपाल बनने के बाद पहली बार निम्बा हेडा आने पर उनका जोरदार स्वागत किया गया इस दौरान भाज़पा प्रदेश अध्यक्ष सिपी जोशी भी मौचूद रहें राज़ेपाल निम्बा हेडा में अमरिजल सनरक्षन परियोजना का शिला नियास किया इस दौरान उन्होंने कहा कि कारेकरताओं की मेहनत कहां से कहां ले जा सकती है आज हम किसी भी पद पर चले जाएं अगर कारेकरता हमारे साथ नहीं होंगे तो वो पद हमारे लिए शून ये कहलाएगा साथ ही उन्होंने कहा कि पियम मोधी भारत का नाम रोशन कर रहे हैं उसी प्रकार हमें भी उनका सहयोग करना चाहिए अरबात राजसमन्त की जहां राजसान कॉंग्रेस के सेफरभारी विरेंदर सिंगराठोर नाथ द्वारा पहुचे जिले के दौरे पर आए विरेंदर सिंगराठोर का न्यू कोटेज में कॉंग्रेसी कारिकरताओं निस्वागत किया मीडिया से बात करते हुए प्रदेश सेफरवारी ने कहा कि संगठन को मजबूत करने के लिए जिला इस्तर पर संगठन की समिक्षा करने आए हैं अब तक कई जिलों के दौरे कर चुके हैं और ब्लॉक कमिटी अध्यक्षों और कारेकरताओं से मिलकर हाल चाल जान रहे हैं संगठन को कैसे मजबूत किया जा सकता है इसे लेकर भी चर्चा कर रहे हैं साथ ही विरेंद्र सिंग राठोन ने दावा किया कि इस बार फिर से कॉंग्रेस की ही सरकार बनेगी ग्यारा जिरूं कि हमारे दोरे हो चुकी हैं मुख्य रूप से अख़रियर समील्नों में कारेकरताओं के साथ बेठ सर्चा समाजिक और राजनीदिक इस्पिकोन से तमाम ब्लॉक के मंडल के तमाम कारेकरताओं के साथ बादचीट तो अहीं बाडमेर जिले के धोरी मन्ना में राष्ट्रिय लोकतांत्रिक पार्टी का हला बोल जारी है जना अंदोलन रैलि के बाद हनुमान बेनिवाल ने बचरी माफिया के खिलाफ विभिन अमांगो को लेकर कलेक्टवेट पर जोड़ार प्रदृशन किया और कॉंग्रेस के खिलाफ नारे बाजी की वहीं जिला प्रशासन के साथ भी बाट चीत की जिसके बाद जिला प्रशासन, माइनिंग विभाग और पुलिस अधिकारियों ने हनुमान बेनिवाल की मांगो को जायज माना और बजरी माफिया के खिलाफ विजिलन्स टीम से जाँच करवाने की सहमती थी जिसके बाद धर्ना प्रदर्शन समात किया गया अधिये म्याज मापिया करे दे तो ऊसमे बचली मापिया के खिलाब मुगदमा मानिंग डिपारटमन्ट्बर्श कर गए हमने कुरा मानिंग को दिया और मार्म दीमा पिकश्वानिग विरो पर दे दिए जित्ता भी उसके अंदर है उस सब लोग इन्हों लोंगे जित्ते भी होंगे कि माइन सोल्डर से लेके जिन जिन लोगों ने रवाना तीज दिस नाके पक्के है यह करीब पांच छे फायर बने की अलग लग ठानों की वह साफ के नाम माइनिंग इंजीनियर ने और खबरों में आगे बढ़ते हुए बिपर जोय तुफान की बात करेंगे राजस्तान में बिपर जोय चक्रवाद का असर भले ही खत्म हो गया हो लेकिन अलग अलग जिलों में एक बार फिर बारिश का दौर शुरू हो चुका है मौसम विभाग ने राज्य में अगले चार दिन जमा जम बारिश का पुरवानुमान किया है हलाकि अभी प्री मौनसून बारिश होगी तो चार तस्वीरे आप देख पा रहे हैं बारिश से जुड़ी अलग अलग तस्वीरे जहां पर जैपूर, अलवर, सिरोही ये अलग अलग जगहों का नजार आप देख पा रहे हैं जहां पर प्री मौनसून की वज़ह से सड़के जलमग न हो चुकी हैं तो ये खास तस्वीरे आपको दिखा रहे हैं बारिश के बाद कुछ लोग जहां पर मस्ती करते हुए नजर आएं जहां लोगों को गर्मी से निजात मिली तो वहीं दूसरी और कुछ लोगों की मुसीबते बढ़ती हुई भी नजर आएं इसके बीच अब प्री मॉंसून बारिश की शुरुवात हो चुकी है जिसके वज़ा से एक बार फिर से ऐसा ही नजरा देखने को मिल रहा है जैपूर ग्रामिन के विविन इलाकों में मौसम का मिजास बदला हुआ है जम्वा रामगर्ड, शाहपूरा, टाला समेत कई कज़बों में रविबार सुबह बारिश का दोड़ शुरू हुआ, बारिश होने से मौसम में ठंडक आई और पिछले कुछ दिरों से हो रही मेरा विवार सुबह से ही बारिश का दोड़ शुरू हुआ, तकरिबन एक घंटे से जादा समय तक बारिश की जमा जम बूंदे बरस्ती रही आसमानी अमरित किसानों के लिए राहत तोक कज़ बेवासियों के लिए आफ़त बन गई, तकरिबन एक घंटे से जादा समय तक बारिश होती रही जिसने प्रिशासन के जल निकासी के तमाम दावों की भी पोल खोलती मौनसून पुर्वन नालियों की सफाई नहीं होने से जल भराव की समस्या उतपन होई, गलियों से लेकर मुख्य मार्ट तक पानी ही पानी नजर आया शेहर के डापर मौले, देवन रोड, गंगा मार्केट या फिर ये अलग-अलग जगों का आलम देखिये जहाँ पर सडकों ने तलयया का रूप ले लिया है सडकों पर ऐसा प्रतित हो रहा था, मानों ये सडके नहो कर यहाँ पर एक नदी बह रही हो बरसात के कारण पालिका शेत्र के कई निशले मोहलों में भी एक से दो फिट तक जल भराव हो गया तो बिती रात को अचानक जुझुरों में बदले मौसम के चलते जहां लोगों को गर्मी सिराहत मिली तो वहीं कई जगों पर नुकसान की खबरे भी मिल रही है नवलगड के दूंडलोद में बारिश के साथ आये तुफान के कारण कई पेड धाराशाई हो गए जूपा बस स्टैन पर पेड मुख्य सड़क पर जाके रहे जुससे याता याद भी प्रभावित हुआ वहीं रात को तूफान के साथ ही बिजली की सप्लाई भी बाधित हो गई ग्रामिनों ने मिलकर पेड़ों को सड़क से हटा कर याता यात को सुचारू किया वहीं अज में डिसकॉम की टीमें भी घर घर घूम कर वहाँ पर जायजा ले रहे हैं तो मुख्यमंत्री अशोग गहलोत लगातार कई प्रोजेक्ट को लेकर अवलोकन कर रहे हैं जैपूर में और इस वक्त सेंट्रल पार्क से ये तस्वीरे आपको दिखा रहे हैं सेंट्रल पार्क ये भी ड्रीम प्रोजेक्ट में मुख्यमंत्री अशोग गहलोत के शामिल ह हुए हैं और कोशिश लगातारिय की जारी कि जल से जल्द इसे लोगों को समर्पित कर दिया जाए महत्मा गांधी को लेकर भी यहां पर खास जो उनके स्मृति चिन्न है वो रखे गए हैं जिसे लोगों को दिखाया जाएगा दर्शाया जाएगा और उनके जीवन शैली के लोगों को बताया जाएगा कि वो किस तरीके से किन विचारों पर चलते थे जिससे की लोग उनके विचारों को उनके जीवन शैली को अपने जिंदगी मुतार सके और अच्छे काम कर सके दो अलग अलग तस्वीरे इस वक्त आप देख पा रहे हैं लगातार तावर तोर द लगातार से तस्वीरे आपको दिखा रहे हैं जहाँ पर इस वक्त सेंट्रल पार्क का अवलोकन मुख्यमंत्री अशोग गहलोत द्वारा किया जा रहा है तो लगातार सीम का एकी मकसद है कि प्रदेश में विकास हो सके और यही वज़ा है कि कई खास योजनाई उनकी ओर स जगों का दौरा कर रहे हैं और प्रोजेक्ट की समिक्षा करते हुए उन्हें देखा जा रहा है जो लोग वहाँ पर काम काच कर रहे हैं उनसे भी फीडबैक ले रहे हैं जानकारी कठा कर रहे हैं जो दिक्कते आ रही हैं उन्हें भी समझने की कोशिश की जा रही है और इ तो शिक्षा के शेत्र में प्रदेश आगे निकले चिकित्सा के शेत्र में प्रदेश अवल हो और इसके साथ साथ इंफ्रास्ट्रक्शरल डेवलप्मेंट हो जो पार्क हैं उन्हें जादा से जादा विक्सित किया जाए इन तमाम खास मकसदों को लेकर आज ये सीम अशोक गहलोत दौरे पर निकले हुए हैं अलग-अलग जगहों पर पहुच रहे हैं और अवलोकन कर रहे हैं बाबुलाल से होगी इस वक्त हमारे साथ जूट चुके हैं बाबुलाल लगातार दौरे मुख्यमंत्री अशोक गहलोत के और से कई प्रोजिक्ट्स का अवलोकन किया उन्होंने अभी Central Park में पहुचे हुए हैं वहां से क्या जानकारी तो जी मुख्यमंत्री गान्दी दर्शन म्यूजियम का निमान कारी चल रहा है उसको देख रहे हैं और पूछ रहे हैं अधिकारियों से जेडीय जो है इसकी कारिकार एजिंसी उससे बात कर रहे हैं कि कब तक इसका निमान कारी पूरा हो जाएगा ब्रीन प्रोजेक्त मंद्रे शोग गैलोद का सो करोड रुपयों की लागत से गान्दी दर्शन म्यूजियम बनना है जिसका काम चल रहा है इस वक्त और ये पूरे देश में कहनुठा म्यूजियम होगा जिसमें वहां गान्दी से लिखी उनकी यहां पर यादे होंगी जान्दी के जो आस्रम है उसी की तरह से यहां पर भी बहुत सारी जीज़ें ऐसी बनाई जाएंगी जिसे यहां पर आने वाले टूरिस्ट को गान्दी चिंतक को और आमाद में कोई मैसूस हो सकेगी गान्दी के सपनों का अगर कोई दर्शन करना है तो फिर इस म्यूजियम में आकर कि आपको देखना पड़ेगा तो मुख्यमंदी शोगरलो तो अपने गान्दी वादी सोच को आगे बढ़ाते हुए गान्दी दर्शन म्यूजियम का निर्मान करा रहे हैं और एक ऐसा अनुठा म्यूजियम बनने जा रहा जिनके जीवन पर गान्दी का असर रहा है उन तमाम लोगों से रहा है मशुरे किया गया और जहां पर भी गान्दी के आस्रम हैं वहां पर लोगों को बेजा गया अधिकारी गये वहां पर और खुद मुख्यमंदी शोगरलो तो गान्दी के आस्रमों में जाकर कर देख कर कि उनको किन चीजों से जुड़ा हुथा, उनके जीवन पर किन चीजों का असर था, वही चीजें गांधी दर्शन जूजियम में अब देखने को मिलेगी, कुमार प्रशान तरह गांधी वादी चिन तक हैं, जो मुझे मंतिर अशोग गलोग के बहुत करीब हैं, उन्हों ने और किस तरह से ये एक भव्वी मुजियम बने, जहां पर आने के बाद में किसी भी इनसान को एहसास हो कि गांधी की सोच ऐसी थी, गांधी का काम ऐसा था, और गांधी जो विचार छोड़के गए हैं, तो पूरी दुनिया को किस तरह से और, यानि की इनसा का संदेश दे स किस तरह से गांधी वाद के मार्क पर चल करके, आज के दोर में जो इस परिशानिया आ रही है, आम आज के बावुलाल, राष्ट्र पिता को लोग करीब से जान सके, उनके उसूलों को समझ सके, उनके कारशैली को अपने जीवन में लागू कर सके, यही मकसद है, गांधी म दो यूजियम का भी जिसका दोरा इस वक्त मुखि मंतरी अशूग गैलोत कर रही है, बहुत शूकरिया बावुलाल, तवाम जान कारेयों की.